नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको हम छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र कैसे लिखा जाता है इसको हम बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए आज के इस मज़ेदार वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा सेवा में, उसके बाद कामा दे दीजिएगा, फिर एक लाइन छोड़कर आपको लिखना होगा श्रीमान प्रधानाचार्य महोदय। उसके बाद फिर एक लाइन छोड़कर आपको उसी के नीचे लिखना होगा अपने कॉलेज का नाम। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है ऑलमाइटी इंटर कॉलेज बृजमनगंज, इसी तरह आप अपने कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद आपको लिखना है किस विषय में आप बात कर रहे हैं। जैसे हमारा विषय है तीन दिन के लिए स्कूल में छुट्टी हेतु। इतना आपको लिखने के बाद फिर आपको एक लाइन छोड़कर लिखना है सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में कक्षा, जिस कक्षा के आप छात्र हैं उसी को यहाँ पर लिखिएगा। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है कक्षा सात का छात्र या छात्रा हूँ। इतना लिखने के बाद आपको लिखना होगा मैं कल रात्रि से बुखार से पीड़ित हूँ। उसके बाद लिख दीजिएगा अवकाश लेने का क्या कारण है, तो कारण है चिकित्सक ने उपचार के साथ साथ तीन दिन पूर्ण विश्राम के लिए कहा है, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। इतना आपको लिख देना है। उसके बाद फिर एक लाइन छोड़कर आपको लिखना है अतः आपसे अनुरोध है या विनम्र निवेदन है, ठीक है, कि मुझे जिस दिनांक से आप जिस दिनांक तक छुट्टी लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर लिख दीजिएगा, तक अवकाश देने की कृपा करें, इसको आप लिखना जरूरी है। उसके बाद एक लाइन छोड़कर आपको लिखना है धन्यवाद। फिर एक लाइन छोड़कर आपको लिखना है आपका आज्ञाकारी शिष्य, जो भी आपका नाम रहे नाम लिख दीजिएगा, कक्षा दिनांक। इस तरह आप छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिख सकते हैं। इस तरह अगर जो आपको प्रार्थना पत्र लिखना समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और मज़ेदार वीडियो के लिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।